मैं बड़े ही अदब से माननीय प्रोफेसर मोहम्मद सुलेमान खान साहब को मंच पर सादर आमंत्रित करना चाहता हूं। आप आवें और समय का ध्यान रखते हुए अपने विचार, अपने ख्यालात रखें।
आज के इस राष्ट्रीय शोषित समाज दल के प्रतिनिधि सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहे अध्यक्ष महोदय जी, आज के इस सम्मेलन के मुख्य अतिथि और भारत की उम्मीद श्री SWAMIPRASADMAURYA जी, सम्मानीय मंच, मैं क्षमा चाहता हूं, सब अपने हैं, अपना परिवार है। आदरणीय बहनों, भारत का भविष्य, युवा साथियों, हम अकेले ही चले थे जानिबे मंजिल मगर, हम अकेले ही चले थे जानिबे मंजिल मगर, लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। आज का ये ऐतिहासिक सम्मेलन इस बात का उद्योग है कि भारत का संविधान, भारत की महान जनता और भारत का BAHUJAN समाज जिंदा जावीद है। इसे कोई मिटा सकता नहीं, इसे कोई फना कर सकता नहीं। मैं ये बात जरूर कहना चाहता हूं कि आज हमारे देश के सामने गंभीर संकट है। मैं अल्पसंख्यक वर्ग से आता हूं, आप चेहरे से भी पहचान जाएंगे, MODI जी भी कपड़ों से पहचानते हैं हमको, इसलिए हमें इसकी चिंता नहीं। हमें खुशी है कि दुश्मन हमें पहचानता है, हमें इससे खुशी है कि दुश्मन हमें पहचानता है, लेकिन अपने दोस्तों और भाइयों के साथ होकर हमें गर्व महसूस होता है। आप जानते हैं, मैं 57 साल से भारत की BAHUJAN राजनीति का एक साधारण सा कार्यकर्ता रहा हूं। सन 1967 में जब उत्तर प्रदेश में पहली क्रांति आई, डॉक्टर अब्दुल जलील फरीदी, पेरियार रामास्वामी नाइक, राम स्वरूप वर्मा और उस समय के सीपीआई के लोग मिलकर जब उत्तर प्रदेश में हमने उस समय की अधिनायकवादी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को शिकस्त दिया, तो कोई सोच नहीं सकता था कि उत्तर प्रदेश से CONGRESS की उस ब्राह्मणवादी नीति का क्रियान्वयन करने वाली महिला को शिकस्त दी जा सकती है। आज मुझे विश्वास होता है, लोग पूछते हैं, आज वो दिल्ली पहुंचा तो मुझसे सवाल किया हमारे समाज के लोगों ने। मैं मौर्य जी को चाहता हूं कि इन सवालों पर मौर्य जी गौर करें। मैं भारत की तमाम मुस्लिम संगठनों का संस्थापक हूं।
जहां पर मैं सुबह पहुंचा, मुझसे सवाल किया गया कि सुलेमान, तुम दोबारा ये जो कर रहे हो मौर्य जी के साथ, तो ऐसा ना हो कि धर्मनिरपेक्ष शक्ति बिखर जाए। मैंने कहा नहीं, कोई भी शक्ति वैचारिक आधार पर बनती है, व्यक्तिगत से नहीं बनती। मैं मौर्य जी को देख रहा हूं, धनखड़ जी से मैं 4 साल से साथ काम कर रहा हूं। मुझे याद आ रहा है 1967, मौर्य जी के रूप में मुझे हमारे आदरणीय दुनिया में नहीं रहे रामस्वरूप वर्मा जी याद आ रहे हैं। मैं ये बात बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं कि आज इस ऑडिटोरियम में मौजूद जनसमूह अगर संकल्प ले लेगा तो उत्तर प्रदेश से क्रांति का आगाज हो जाएगा। वो संकल्प यह है कि BAHUJAN समाज की संरचना उत्तर प्रदेश के अल्पसंख्यक यानी मुसलमानों को लिए बगैर नहीं हो सकती। यह मैं बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश का मुसलमान प्रतीक्षा कर रहा है। They want to see a formulation, formulation of Bahujanas. तो ये फॉर्मुलेशन ऑफ बहुजनास एक नेतृत्व से पैदा होगा। मैं आदरणीय मौर्य जी का बड़ा सम्मान करता हूं। मुसलमानों में बड़ा लड़ना पड़ रहा है। मैं कानपुर के बौद्धिक वर्ग के साथ बैठा हुआ था, हमारे बड़े इंडस्ट्रिस्ट बैठे हुए थे। उन्होंने सवाल किया, how can you trust Maurya ji, his credibility is shattering. I said no, you people have no political sense. You people have no political sense, only sense how to accumulate money. I can say, if you trust me, you trust Maurya ji. Maurya will lead the movement of the Bahujanas. Bahujanas का मूवमेंट लीड करेंगे और सुलेमान आखिरी सांस तक इस आंदोलन में साथ रहेगा। इसी संकल्प और वादे के साथ मैं आपसे रुखसत होना चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय BAHUJAN.
साथी, अगले वक्ता के रूप में मैं आपके बीच में माननीय अमर सिंह चौहान जी, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं राष्ट्रीय जनवादी पार्टी सोशलिस्ट के।
दोस्तों, आज राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी के इस कार्यक्रम में आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन स्वागत करते हुए माताएं, बहनें एवं तमाम राष्ट्रीय अध्यक्ष और हमारे आईडीए गठबंधन के तमाम घटक दल, मैं उनका इस मंच के माध्यम से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। मैं आपको एक बात कहने के लिए आता हूं, अपनी बात शेर के माध्यम से कहना चाह रहा हूं।
जज्बाए शहादत को क्या कीजिएगा जबकि हमने अपने हाथों में सर ले लिया है, और कत्ल होने तक कहां तक बचेंगे हम, कातिलों के मोहल्ले में घर ले लिया है। अरे मेरे साथियों, मैं आज सबसे पहले उस राजनीतिक व्यक्ति का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं जो इस इतने बड़े अपने त्याग को बलिदान करके एक राष्ट्रीय अध्यक्ष, एक शोषित समाज पार्टी का संस्थापक, जिसने इतना बड़ा त्याग करके और अपनी पार्टी के त्याग करके राष्ट्रीय अध्यक्ष किसी दूसरे को बनाने के लिए, इस देश की अगुवाकारी करने के लिए माननीय श्री SWAMIPRASADMAURYA जी को इस अधिकार दे दिया है। मैं आप जाइए भाई साहब एक मिनट, मैं आप लोगों को इसीलिए माध्यम से कहना चाहता हूं, मैं आपके साथ इसलिए खड़ा हूं कि इस देश के अंदर संविधान के ऊपर कटारा घात हो रहा है और हो सकता है 2024 के बाद ये संविधान ना बचेगा, और जब संविधान नहीं बचेगा तो मित्र हम कोई नहीं बचेगा। क्योंकि एक बार ही इन्होंने बोला है कि विधान चाहिए या संविधान चाहिए, संविधान के माध्यम से हम लोगों को सभी चीजों का वो मिला है। इसलिए मैं आप लोगों से अनुरोध करता हूं मित्रों, ये शोषित समाज पार्टी के जो अगुवाकार बने हैं, हम इनका साथ देकर, हमारे आईडीए गठबंधन के लोगों इनका साथ देकर और इस देश की परंपरा को, संविधान को बचाने का काम करेंगे। देश चल रहा है मित्रों, चाहे मणिपुर हो चाहे पूरे देश का किसान जल रहा है, लेकिन इस सरकार की आंख के ना आंखों को दिखाई पड़ रहा ना सुनाई पड़ रहा, वो खुद उसके ऊपर एक आत्मघाती हमला कर रहा है। इसलिए मैं संविधान बचाने के खातिर इस राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी के दामन से दामन, कंधे से कंधा मिलाकर चलने का काम करेगा। मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष मेजर अमर सिंह चौहान ये वादा करता हूं कि चौहान समाज पूरा आपके माध्यम से पूरे समाज को आपके तरफ झुका के रख दूंगा। ये राष्ट्र मेजर अमर सिंह चौहान कहता हूं। मैं अपनी बात विराम करने से पहले एक शेर के माध्यम से फिर कहता चाहता हूं, हो गई है पीर पर्वत सी निकलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा तो बहनी चाहिए, मेरे हृदय से ना सही तेरे हृदय से ही सही, लगी है आग तो फिर आग निकलनी चाहिए। मैं अपनी वाणी को यही विराम देता हूं मित्रों, लेकिन मैं अपने उस व्यक्ति का अपने हाथों से स्वागत करके इस मंच को जाऊंगा। जय हिंद, जय भारत, जय।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
BAHUJAN Dastak को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
धन्यवाद।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप BAHUJAN समाज में बाबा साहेब AMBEDKAR और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक Gautam Ratna, खाता संख्या 31695768651, IFSC code SBIN0060336, bank Bharatiya State Bank. आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
JAIBHIM, JAIBHIM.
मैं Gautam Ratna आपका BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है, जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा A to Z एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 9810085714 और 8510005714। हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं www.filmserviceindia.com और हमें मेल भी कर सकते हैं gautamfilmsproduction@gmail.com पर। धन्यवाद।